आज मैं आप सभी के लिए मसाला पूरी की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है। आप इसे कभी भी बना करके तैयार कर सकते हो। नॉर्मल पूरियाँ हम अक्सर बनाते रहते हैं। आप एक बार ये मसाला पूरी ज़रूर बनाइएगा। I am sure कि आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए आज की इस यमी सी रेसिपी को शुरू करते हैं। बिल्कुल फुली फुली और क्रिस्पी मसाला पूरी बनाने के लिए हमें सबसे पहले आटा रेडी करना है। तो यहाँ पे मैंने एक कप गेहूँ का आटा लिया हुआ है, वज़न में ये 200 ग्राम है। इसके अलावा इसमें दो बड़े चम्मच मैदा, दो बड़ा चम्मच बेसन, दो बड़े चम्मच सत्तू, एक बड़ा चम्मच सूजी। सूजी ऐड करने से पूरी हमारी बहुत ही अच्छी क्रिस्पी बन करके तैयार होती है। थोड़ी सी कलौंजी ऐड कर रही हूँ, तकरीबन एक छोटी चम्मच। इसे हाथों से रब करके डालेंगे, इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे, आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर दें। और इनके अलावा थोड़े थोड़े से मसाले, तो यहाँ पर एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला ऐड किया है। इसके अलावा इसमें दो से तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे। सारी चीज़ों को डाल देने के बाद इसमें अच्छे तरीके से मिला दें। फ्रेंड्स, हमने जो इसमें सूजी और तेल डाला है ना, इससे हमारी पूरी बहुत ही अच्छी क्रिस्पी बनती है और इसके साथ ही लंबे समय तक बिल्कुल फुली फुली रहती है। इसके साथ ही हम जो इसमें मसाले डाले हैं ना, वो पूरी में बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है। सारी चीज़ों को मिला लेने के बाद मैंने इसमें थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती डाल दी है, जिसे हमें बिल्कुल बारीक कट करके ऐड करना है। वैसे अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लें। इसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए हमें इसका डो बना करके तैयार करना है। पूरी के लिए हमें डो हल्का सख्त ही बनाना है, जैसे हम नॉर्मली पूरी के लिए आटा गूंथते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से। आटा को तैयार कर लेने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा करके इसे ढक करके रेस्ट पे रख दें। तो कुल 10 मिनट तक मैंने इसे रेस्ट पे रखा और अब हम अपनी पूरियाँ बना करके तैयार करेंगे। तो सबसे पहले डो को हल्का सा मसल ले और इसके बाद अब हमें इसे बॉल्स बना करके तैयार कर लेना है। बॉल्स बना लेने के बाद अब ये पहला बॉल लेंगे, इसे हाथों में राउंड करेंगे और अब हमें इसे बेलना है। पूरी को बेलने वक्त आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे पूरी को आपको आटे की मदद से नहीं बेलना है, आपको इसे तेल की मदद से बेलना है। और दूसरी ये कि आपको इसे चारों तरफ से इक्वली प्रेशर लगाते हुए इसे बेल करके तैयार करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर ना मैंने इसे नॉर्मली पूरी के मुताबिक हल्का सा पतला ही बेला है। तो ये देखिए, सारी पूरी यहाँ पे मैंने बेल करके तैयार कर लिया है। अब हम फटाफट से इन्हें फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तेल को गर्म होने के लिए रखा हुआ था। पूरी के लिए हमें बिल्कुल गर्म तेल चाहिए। फ्रेंड्स, आप चाहे तो तेल में थोड़ा सा डो डाल करके आप इसे चेक भी कर सकते हैं। अब हमें इसमें एक एक करके अपनी पूरियों को डाल देना है और इसे हल्का हल्का सा प्रेस करना है। आप देखेंगे कि क्या आपकी पूरियाँ बहुत ही अच्छे तरीके से खिल जाएंगी। आपको इसे दोनों तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है।
और बस ये देखिए, हमारी पूरी दोनों तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई हो चुकी है। मैंने इन्हें निकाल लिया। अब बिल्कुल इसी तरीके से बाकी सभी पूरियों को हमें फ्राई करके रेडी कर लेना है। फ्रेंड्स, आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और सबसे अच्छी बात है कि अगर आपने इसके साथ किसी सब्ज़ी को सर्व नहीं किया है ना, तो आप इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हो, क्योंकि ऐसे भी इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आता है। तो सारी पूरियों को मैंने बिल्कुल इसी तरीके से फ्राई कर लिया है और अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, इस पूरियों को ना आप अगर ज़्यादा लंबे समय के लिए भी रख रहे हैं ना, फिर भी ये बिल्कुल फुली फुली और बिल्कुल क्रिस्पी रहती हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। मैंने इसे आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ सर्व किया है, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि आप इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हो। तो हमारी ये पूरी बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आज का वीडियो आपको लगा कैसा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ आपसे किसी दूसरी वीडियो में किसी दूसरी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching this video.